नीमत जिले की जावत क्रशी उपज मंडी में मौझूद है जावत क्रशी उपज मंडी लहसून के लिए जानी जाती है इसके अलावब भी उपज आती है लेकिन कम मातरा में आती है उसका रिकास कारण यह है कि जो जावत क्रशी उपज मंडी के पास ही नीमत क्रशी उपज म जावद यहां किसान संतुष्ट है उनका अच्छे दाम में लसन यह बिग रहा है उपर में आज 20,500 रुपए तक भीका है नीचे में 8,000 रुपए है मिनियम मिनिमम और सबी किसान यहां संतुष्ट है तभी नीमज न जाके जावद की और आ रहा है किसान नीमज से भी कुछ म आवक का प्रेशर है और सेंटर भी सब फूल हो चुके है कुछ किसान आंदोलन की वज़े से भी बौडर सील हो गई है तो उससे भी थोड़ा फरक फल रहा है अच्छा जावद क्रशी उपजमेंडी में क्या खासी आते कि और इसके अलावा क्या-क्या विकता है और क्या र जाल रहा है क्या सोच रहें मारजाल चालोगर जर्ण Meansमी की जुक है. ज人 को काफी नुक्सान हो आए और और किसानों को आगे भी मतलब इससे ज्यादा बाव मिलने की उम्मीद थी। कुछ किसान ऐसे भी थे जिनकी लेसन उनने भी की लेकिन उनको भाव से संतुच नहीं थे तो वापस ले जा रहे हैं। हाँ जैसे का गिला माल है कोई वापस भी ले जा रहा है कोई बेच रहा है लेकिन ये बाव मतलब ये कम लग रहा है किसानों क्योंकि ज़्यादा बाव देख लिया है 32,35,40,000 तक जिनों ने बेचा है उनको 15,16,000 बेचना थोड़ा कम लग रहा है। लेकिन जैसा कि बताया जा रहा है कि आने वाले दिनों में और डाउन हो सकते हैं क्योंकि सबसे बड़ी खास बात है कि जो किसान आदोलन चल रहा है उससे नीमच जिले की जो लहसुन मंडिया और दूसरी उपजे उनके भाव में कमी आ रही है तो ऐसे में आगे भाव कर दो दो दिन-ती तीन-तीन में कम हो चुके हैं और तीन दिन में जादे कुछ जादे ही मतलब डाउन रहा है मगब आदे आदे के गरीब आगै घैंगे हैं वह तो और तीन दीन के अंदर ही फर्क पड़ा है जावत मंदी में बहाओ किस थरह के हैं क्या था नीमत कंपिरेजिन से और मतलब ईज्ञरा तो दुनों दो यह करें तो लिक्तर सब्कारग साउति cat कि पुल मिलाकर जो लहसुन के इंदनों भाव जो लगातार डाउन होते जा रहे हैं इसके चलते अब किसान अपनी उपच को रोकना चाहता है इसके पीछे मुख्यवज़ा किसान अंदोलन और उपच की ज़्यादा आवक हो जाना है